So the question is, a particle moving in a straight line covers half the distance with speed 6 meter per second. ठीक है, तो भैया हम कोई डिस्टेंस मान लेते हैं, ये कोई डिस्टेंस है ए और बी, इसका जो हाफ डिस्टेंस है ये 6 मीटर पर सेकेंड से कवर किया गया है। ठीक है, the other half is covered in two equal time interval with speed 9 metre per second and 15 metre per second. तो इस डिस्टेंस को दो बराबर टाइम से कवर किया गया है, इसको भी टी और इसको भी टी। ये स्पीड है आपकी 9 मीटर पर सेकेंड और ये स्पीड है आपकी 15 मीटर पर second. The average speed of the particle during the motion. तो आपसे एवरेज स्पीड का बेसिक क्वेश्चन पूछा है, बस इसमें दो केस एक साथ जोड़ दिए। तो बेटा ये जो डिस्टेंस है ये भी क्या डिस्टेंस है, ये आपका हाफ पाथ है और ये टोटल भी आपका हाफ पाथ है। अगर आप टोटल डिस्टेंस को एक्स मानते हो, जैसे मान लीजिए आपने टोटल डिस्टेंस कितना मान लिया एक्स, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा एक्स बाई टू और ये हाफ पाथ कितना हो जाएगा एक्स बाई टू। तो एलसीएम का लफड़ा अपन नहीं रखेंगे, तो ये टोटल डिस्टेंस को हम टू एक्स मान लेते हैं। तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा आपका एक्स और ये डिस्टेंस भी कितना हो जाएगा आपका एक्स, इसमें कोई डाउट नहीं है। जैसे, अ, मान के चलिए, जैसे ये आपका वन थर्ड होता और ये टू थर्ड होता, तो आप थ्री एक्स मान लेना, ताकि वन थर्ड कितना हो जाएगा एक्स और बाकी बचा हो जाएगा टू एक्स। सिंपल सी बात है, आप एलसीएम को क्यों, अ, करेंगे बार बार। तो ये डिस्टेंस हो गई एक्स और ये डिस्टेंस भी हो गई एक्स। अब सिंपली हमारा एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है total distance divide by total time. तो टोटल डिस्टेंस यहाँ से लेकर यहाँ तक की वो तो हम हमने माना ही है टू एक्स, ठीक है। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक का टाइम क्या होगा, तो बेटा ये जो डिस्टेंस हमने कवर की है इसका हमें डिस्टेंस भी पता चल रहा है और स्पीड में पता है। डिस्टेंस कितना है यहाँ से यहाँ तक का एक्स और स्पीड कितना है 6 मीटर पर सेकेंड। तो स्पीड इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस डिवाइड बाई टाइम, तो टाइम हो जाएगा आपका डिस्टेंस डिवाइड बाई स्पीड। तो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक की एक्स और स्पीड है 6, इसमें कोई डाउट नहीं। और यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना है बेटा, ये तो टू टी हो गया ना भाई, टाइम दिया तो है इक्वल टाइम, तो हमने माना है टी, तो ये टी प्लस टी कितना हो गया आपका टू टी। अब बेटा जो हमने एक्स माना है और टी माना है वो तो हमें हटाना पड़ेगा, है ना, इसके फॉर्म में तो आंसर आएगा नहीं। तो या तो आप एक्स को टी की फॉर्म में लिखो या फिर आप टी को एक्स की फॉर्म में लिखो। उसको कैसे लिखेंगे हम, उसके लिए हमारे पास ये चीज़ है, यही चीज़ है हमारे पास। बेटा ये टोटल डिस्टेंस कितना है एक्स, ये टोटल डिस्टेंस कितना है एक्स है। अब ध्यान से देखो, अगर आपके पास डिस्टेंस है तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा आपका वेलोसिटी इनटू टाइम या स्पीड इनटू टाइम। तो बेटा टोटल डिस्टेंस इन दो डिस्टेंस का एडिशन है, ये डिस्टेंस कितनी होगी, इसका स्पीड भी पता है हमें, इसका टाइम भी पता है, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी नाइन टी और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी प्लस फिफ्टीन टी। तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो गया बेटा नाइन, ए, फिफ्टीन प्लस नाइन, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर टी। क्लियर है? तो एक्स की जगह ट्वेंटी फोर टी रख दो, तो ये हो जाएगा two into twenty four T, ये हो जाएगा twenty four T divide by six plus two T.
तो ये हो गया आपका two into twenty four T, ये कटा भैया कितनी बार, फोर टाइम्स, तो four T plus two T कितना हो गया सिक्स टी, ये सिक्स से कटा कितनी बार, फोर टाइम्स, और ये टी से टी कट गया, फोर टू कितना हो गया आपका एट मीटर पर सेकेंड। यही आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है।